Hello everyone, welcome to break time classes. इस वीडियो में हम ग्रामीण परिवेश के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर करेंगे और ये एक रिवीजन वीडियो की तरह होगा जो आने वाले लेखपाल के लिए, लेखपाल के एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी जो एग्जाम्स है उसमें ये जीएस के सेक्शन में पूछा जा सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। लेखपाल की test series ज्वाइन करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हैं या फिर जो नंबर दिया है उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, जिसमें सभी आपको हैंड रिटन नोट्स वगैरह जो शॉर्ट नोट है वो सब प्रोवाइड हो जाएंगे, करंट अफेयर वगैरह क्विजेस सभी टेस्ट के साथ ही मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, स्थानीय सरकार का विषय किस अनुसूची में है? तो इसमें दो तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एक तो बारह अनुसूचियां होती हैं तो नंबर लिखे होंगे वन टू थ्री फोर, तो सातवीं अनुसूची के अंतर्गत आता है स्थानीय सरकार। इसके अलावा सातवीं अनुसूची में तीन तरह की सूची होती है, एक संघ सूची, एक राज्य सूची, एक समवर्ती सूची। तो स्थानीय सरकार राज्य सूची का विषय है। इसके अलावा किस आर्टिकल में या किस अनुच्छेद में आता है स्थानीय सरकार, तो आर्टिकल फोर्टी में आता है, अनुच्छेद चालीस में आता है। अब अनुच्छेद चालीस संविधान के किस भाग का पार्ट है, तो ये भाग चार का पार्ट है। स्थानीय सरकार जो आर्टिकल फोर्टी है भाग चार का पार्ट है। भाग चार क्या है? नीति निदेशक तत्व। तो इसमें कई तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं एक ही से, जैसे स्थानीय सरकार किस अनुच्छेद में, अनुच्छेद चालीस में, स्थानीय सरकार संविधान के किस भाग में वर्णित है, तो भाग चार में, या फिर स्थानीय सरकार किस अनुसूची में है, तो सातवीं अनुसूची में है, राज्य सूची का ये विषय है। आगे चलेंगे, अगला क्वेश्चन है, जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार ग्रामीण आबादी कितनी है? भारत की पूरी बात की जा रही है तो sixty eight point eight four percent है भारत की आबादी। किसान कॉल सेंटर कब से कार्यरत हैं? तो दो हज़ार चार से कार्यरत हैं, सन दो हज़ार चार से कार्यरत हैं। नाइनटीन फोर्टी फाइव की जन योजना के सूत्रधार किसे माना जाता है? तो जन योजना कौन लेके आया था? एम एन रॉय। कब आई थी? नाइनटीन फोर्टी फाइव में। सभी योजनाएं जितनी पंचवर्षीय योजना बनने के पहले कई सारी योजनाएं बनी थी, वो सब मैंने एक ही वीडियो में कवर कर लिया है। पंचवर्षीय योजना वाला वीडियो देखेंगे आप तो उसमें मिल जाएगा। अगला है, गरीबी की पूर्णता समाप्ति किस एसडीजी लक्ष्य के अंतर्गत आती है? एसडीजी का फुल फॉर्म होता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, सतत विकास लक्ष्य। टोटल सत्रह सतत विकास लक्ष्य हैं, सत्रह एसडीजी गोल्स हैं, जिसमें गरीबी की बात किसमें की गई है तो एसडीजी वन में, लक्ष्य वन है गरीबी। अगला जो यहाँ पे दो, दो और इंपॉर्टेंट है, लैंगिक समानता किसमें आता है तो एसडीजी फाइव में। इसके अलावा अच्छा स्वास्थ्य किसमें आता है तो लक्ष्य तीन में, एसडीजी थ्री में। गरीबी किसमें आएगी? एसडीजी वन में, लैंगिक समानता एसडीजी फाइव में, अच्छा स्वास्थ्य एसडीजी थ्री में। आगे चलेंगे, नाइनटीन फोर्टी फोर में गांधीवादी योजना का सूत्रधार किसने किया था? तो सबसे पहले गांधीवादी योजना कब आई थी? नाइनटीन फोर्टी फोर में। सूत्रधार कौन थे? तो श्रीमन नारायण अग्रवाल। आगे चलेंगे, मरुभूमि विकास कार्यक्रम ये कब शुरू हुआ था? तो नाइनटीन सेवेंटी सेवन सेवेंटी एट में, अठारह सौ सतहत्तर अठहत्तर में। सामुदायिक विकास परियोजना कब आई थी? नाइनटीन फिफ्टी टू में, उन्नीस सौ बावन में। कुटीर ज्योति योजना कब आई थी? नाइनटीन एटी एट एटी नाइन में, अठारह सौ अट्ठासी नवासी में। जवाहर रोजगार योजना कब आई थी? नाइनटीन एटी नाइन में, अठारह सौ नवासी में आई थी जवाहर रोजगार योजना। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री आवास योजना कब आई थी? तो 30 जनवरी 2018 को आई थी। उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री आवास योजना कब आई? 30 जनवरी 2018 में। कृषि वर्ष कब से कब तक माना जाता है? तो कृषि वर्ष 1 जुलाई से 30 जून माना जाता है। वित्तीय वर्ष अलग होता है जो कि इकतीस, एक अप्रैल से शुरू होता है, इकतीस मार्च तक चलता है, लेकिन कृषि वर्ष 1 जुलाई से 30 जून चलता है। आगे चलेंगे, इजारेदारी प्रथा जो एक भू भू बंदोबस्त से संबंधित प्रथा थी एक, इसकी शुरुआत कब हुई थी? तो 1972 में इसकी शुरुआत हुई थी। किसके द्वारा की गई थी? वॉरेन हेस्टिंग के द्वारा। ये पाँच साल के लिए ठेका दिया जाता था ज़मीन का, जिसमें किसानों से लगान वसूला जाता था। इजारेदारी प्रथा कब आई? 1972 वॉरेन हेस्टिंग के द्वारा। नेक्स्ट है, रैयतवाड़ी व्यवस्था सबसे पहले कहाँ पे लागू हुई थी? तो बारह महल जिले में लागू हुई थी, तमिलनाडु में। कब लागू हुई थी? नाइनटीन सेवनटीन नाइन्टी टू में। किसके द्वारा? थॉमस मुनरो और कैप्टन रीड के द्वारा। रैयतवाड़ी व्यवस्था किसके द्वारा? थॉमस मुनरो और कैप्टन रीड के द्वारा 1792 में, बारह महल जिले तमिलनाडु में। सघन कृषि विकास कार्यक्रम कब शुरू हुआ था? तो उन्नीस सौ चौंसठ में, 1964 में। मौर्य काल में सिंचाई कर को क्या कहते थे? तो उदक भाग कहते थे सिंचाई कर को। जितने भी ancient history से संबंधित कर हैं वो हम अलग वीडियो में देख लेंगे आगे। अभी लगातार वीडियो चलते रहेंगे, ये पूरा रिवीजन वीडियो होगा, सब मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब लेखपाल के एग्जाम तक कवर हो जाएंगे। ग्राम प्रबंधन बोर्ड समिति का, ग्राम प्रबंधन समिति का अध्यक्ष कौन होता है? तो ग्राम प्रधान होता है। समाज कल्याण बोर्ड की स्थापना कब हुई थी? तो 1953 में हुई थी, अठारह सौ तिरपन में हुई थी। अन्नपूर्णा योजना कब आई थी? तो सन 2000 में। स्वजलधारा योजना कब आई थी? 25 दिसंबर सन 2002 में। स्वजलधारा योजना 2002 में आई थी। यूपी मंडी परिषद की स्थापना कब हुई थी? 1973 में, 1973 में। उत्तर प्रदेश भूमि सुधार निगम की स्थापना कब हुई थी? 1978 में, 1978 में। उत्तर प्रदेश में पहली चीनी मिल कहाँ पे लगी थी? तो देवरिया जिले में लगी थी 1903 में। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश खादी एवं ग्रामोद्योग बोर्ड की स्थापना कब हुई थी? 1960 में, 1960 में। उत्तर प्रदेश भूमि सुधार निगम की स्थापना कब हुई थी? 1978 में, 1978 में। नेक्स्ट है यहाँ पे, उच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो राष्ट्रपति करता है। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति किसकी सलाह पर करता है? तो भारत के मुख्य न्यायाधीश और जिस राज्य में नियुक्ति की जा रही है उच्च न्यायालय में जिस, जिस भी राज्य के, उसके राज्यपाल की सलाह से किया जाता है। तो मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति उच्च न्यायालय के भारत के मुख्य न्यायाधीश और राज्यपाल की सलाह से राष्ट्रपति करता है। आगे चलेंगे, सर्वप्रथम हवाई डाक सेवा कब शुरू हुई थी? 1911 में इलाहाबाद से नैनी। उत्तर प्रदेश में राज्यसभा की सीटें कितनी हैं? तो 31 है। लोकसभा की सीटें उत्तर प्रदेश में कितनी हैं? तो 80 हैं। उत्तर प्रदेश में विधान परिषद की सीटें कितनी हैं? 100 हैं। उत्तर प्रदेश में विधानसभा की सीटें कितनी हैं? 403 है। ये सभी सीटें याद होनी चाहिए, मैचिंग में भी इसमें क्वेश्चन आता है। अब उत्तर प्रदेश में लोकायुक्त अधिनियम कब आया था? 1975 में, 1975 में। प्रथम लोकायुक्त कौन बने थे? तो पहले लोकायुक्त थे विशंबर दयाल जी। विशंबर दयाल शर्मा पहले लोकायुक्त थे। लोकायुक्त अधिनियम कब आया था? 1975 में, लेकिन इनकी नियुक्ति 77 में हुई थी। नियुक्ति नहीं पूछी जाती, अधिनियम कब आया था ये इंपॉर्टेंट है। फिर है उत्तर प्रदेश राज्य सूचना आयोग की स्थापना कब हुई थी? दो में। उत्तर प्रदेश राज्य मानवाधिकार आयोग की स्थापना कब हुई थी? 1993 में, उन्नीस सौ तिरानवे में। उत्तर प्रदेश महिला आयोग की स्थापना कब हुई थी? सन 2004 में। उत्तर प्रदेश का जनघनत्व कितना है? तो 829 है उत्तर प्रदेश का जनघनत्व, 829 व्यक्ति पर वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट है, सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला कौन सा है उत्तर प्रदेश में? तो गाजियाबाद में सबसे ज़्यादा जनघनत्व है। सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या कहाँ पे है? तो इलाहाबाद में है ग्रामीण जनसंख्या सबसे ज़्यादा, सेकंड नंबर पे आजमगढ़ आता है। फिर अगर परसेंटेज की बात करें, सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत कहाँ पे ज़्यादा है? तो सबसे ज़्यादा प्रतिशत है श्रावस्ती में, उसके बाद कुशीनगर आता है। अगर टोटल जनसंख्या की बात की जाए तो इलाहाबाद पहले नंबर पे है, प्रतिशत में अगर जनसंख्या की बात की जाए ग्रामीण जनसंख्या की तो श्रावस्ती नंबर वन है। आगे चलेंगे, न्यूनतम ग्रामीण जनसंख्या कहाँ पे है? तो गौतम बुद्ध नगर में। न्यूनतम प्रतिशत में ग्रामीण जनसंख्या कहाँ पे है? गाजियाबाद में। प्रतिशत में कम है गाजियाबाद में, और टोटल अगर बात की जाए ग्रामीण जनसंख्या कहाँ पे कम है तो गौतम बुद्ध नगर में। तो ये चारों चीज़ क्लियर होनी चाहिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फिर है सर्वाधिक महिला जनसंख्या कहाँ पे है? इलाहाबाद में। सर्वाधिक पुरुष जनसंख्या कहाँ पे है? इलाहाबाद में। टोटल जनसंख्या कहाँ पे सबसे ज़्यादा है? इलाहाबाद में। तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या के मामले में इलाहाबाद है। सर्वाधिक साक्षरता कहाँ पे है? गौतम बुद्ध नगर में। सर्वाधिक साक्षरता गौतम बुद्ध नगर में। महिलाओं की बात की जाए सर्वाधिक महिला साक्षरता कहाँ है? कानपुर नगर में। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश में साक्षरता दर कितनी है? तो 67.7 परसेंट। अब इसी से 10 बढ़ा लीजिए तो पुरुष साक्षरता कितनी है? 77.3 परसेंट। महिला साक्षरता कितनी है? तो इसी टोटल में से 10 कम कर लीजिए, 57.2 परसेंट। तो टोटल औसत साक्षरता कितनी है? 67.7 परसेंट। दस परसेंट बढ़ा लीजिए पुरुषों की 77.3 परसेंट, महिलाओं की 10 कम कर लीजिए 57.2 परसेंट। आगे चलेंगे, उत्तर प्रदेश भू राजस्व अधिनियम की किस धारा के अनुसार लेखपाल की नियुक्ति होती है? तो यहाँ पे 2001 वाला जो अधिनियम था भू राजस्व अधिनियम, उसकी किस धारा के अनुसार लेखपाल की नियुक्ति होती है? तो धारा 23 के अनुसार होती है। जितनी भी इंपॉर्टेंट धाराएं थी मैंने कवर की हैं एक वीडियो में, आप पूरी प्लेलिस्ट में देखेंगे तो आपको मिल जाएगा। भूलेख निरीक्षक किसे कहा जाता है? तो भूलेख निरीक्षक कानून गो को कहते हैं। तो ये सभी क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे लेखपाल के एग्जाम के लिए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। टेस्ट सीरीज ज्वाइन करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाके आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें सभी हैंड रिटन नोट्स, जितने भी टेस्ट हैं वो सभी आपको मिल जाएंगे, क्विजेज वगैरह, करंट अफेयर के नोट्स, सभी चीज़ें वहाँ पे प्रोवाइड है। Thank you so much watching Breaktime Classes.